उत्तरी अंडमान सागर में कल चक्रवात सितरंग का खतरा, मघुआरों को ओडिशा तट और बंगाल की खाड़ी में न जाने की चेतावनी। भुवनेश्वर। उत्तरी अंडमान सागर पर बने कम दबाव के क्षेत्र के शनिवार को और गहरा होने के बाद 24 अक्टूबर तक इसके सितरंग चक्रवात का रूप लेने की आशंका है। भारत मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी द्वारा जारी बुलेटिन के अनुसार पश्चिम बंगाल के सागर द्वीप से 1,460 किलोमीटर दक्षिण दक्षिण पूर्व में यह कम दबाव का क्षेत्र बना है। यह कम दबाव का क्षेत्र शनिवार सुबह लगभग साढ़े आठ बजे से अंडमान सागर के पास गंभीर रूप लेने लगा। मौसम विभाग के अनुसार इसके उत्तर पश्चिम की ओर बढ़ने और 23 अक्टूबर की सुबह तक दक्षिण पूर्वी बंगाल की खाड़ी के आसपास और पूर्वी मध्य क्षेत्र में कम दबाव के क्षेत्र के और गंभीर होने का अनुमान है। विभाग के अनुसार ओडिशा के आठ जिलों के लिए अलर्ट जारी। केंद्र ने पुरी, जगतसिंहपुर, केंद्रपाड़ा, भद्रक, कटक और खुर्दा जिलों में मूसलाधार बारिश जिलों के लिए अलर्ट जारी किया है। राज्य भुवनेश्वर स्थित मौसम विभाग के क्षेत्रीय बालेश्वर, मयूरभंज, जाजपुर, क्योंझर की चेतावनी जारी की है। विशेष राहत आयुक्त पी के जेना ने कहा, हमने आठ इस चुनौती से निपटने को तैयार है। बंगाल की खाड़ी और गहरे समुद्र क्षेत्रों में जाने से बचने की सलाह दी है। साथ ही 23 से 26 अक्टूबर के बीच उन्हें ओडिशा तट और पश्चिम मध्य व उत्तरी बंगाल की खाड़ी में जाने से मना किया है। इधर संभावित खतरे के मद्देनजर ओडिशा और पश्चिम बंगाल की सरकारों ने तटीय इलाकों को खाली करा लिया है और आपदा प्रबंधन यूनिट को सतर्क रहने के निर्देश दिए हैं। एजेंसी 24 अक्टूबर की सुबह तक बंगाल की खाड़ी के मध्य में चक्रवाती तूफान का रूप लेने का अनुमान इसके फिर से धीरे धीरे उत्तर उत्तर पूर्व की ओर बढ़ने और 24 अक्टूबर की सुबह तक बंगाल की खाड़ी के मध्य में चक्रवाती तूफान का रूप लेने का अनुमान है। थाईलैंड ने इस संभावित चक्रवाती तूफान के लिए सितरंग नाम सुझाया है। इस बीच ओडिशा के तटवर्ती क्षेत्रों भारी वर्षा के पूर्वानुमान के बाद राज्य सरकार उससे निपटने की तैयारियों में जुट गई है। मौसम विभाग ने मछुआरों को शनिवार को मध्य।